राहुल जी से प्रेरित हो के मैं यहाँ आया हूँ और जो देखा है तो सुना है वो दिल दैलाने वाला है एक जगन्य अपराद की गाथा है पूरा हिंदुस्तान आज न्याय की गुहार लगा रहा है मेरे लिए सम्विधान से बड़ा सियासी जीवन मेरा 17 साल का हो गया सम्विधान से बड़ा कुछ नहीं है सम्विधान के जजबे को जमूरियत को इंसाफ को कतल करने का एक परियास है इंसाफ दोहरा माप धंट नहीं अपना सकता मानविय जीवन का कोई पैसों से मूल्य नहीं लगा सकता इसकी भरपाई नहीं हो सकती मैं लबपीजी के पिता से बात कर रहा था और वो यहां पे भी वही भावना दोहराई गई उन्होंने कहा कि मेरी बेटी और मैं इंसाफ चाहते है नहीं चाहिए हमें पैसे एविडेंस है वीडियो है एफाई आर में नाव है वितनेस कह रहा है कि मैंने देखा मैंने बाजू पकट एफाई आर में उसका पूरा सुरलेख है तो फिर गिरफतारी इसलिए नहीं हो रही कि मन्त्री जी के बेटे हैं मुंचिफ कातिल हो गए अगर रखवाला ही जर्म करने लगे तो किसके दर्वाजे पे दस्तक करेगा गरी बात बहुत हुआ आज अगर आप किसान आंदोलन को देखेंगे तो विश्वास उठ गिया है इस सिस्टम से किसान भाईयों का भी विश्वास उठ गिया है मैंने तब भी मांग की थी कि क्योंकि FIR में नाम है आई विटनेस है प्रूफ है एविडेंस है मंत्री जी के बेटे को इन्वेस्टिगेशन जोइन करनी चाहिए नहीं तो अरेस्ट होनी चाहिए पुलीस अगर चाहे तो बाल की खाल भी निकाल सकती है इतनी है लेकिन क्यों नजर अंदाज हो रहा है इस समझ में नहीं हुआ है मौरल अथोरिटी किसानों की मौत मैं जब यहां आ रहा था तो सड़क पे बचला आ गया बचला दो बार ब्रेक लगी है हाई तोबा हुई और वो बच गया इंसानियत मर चुकी है पीठ के उपर सोच समझ के तेज गारी भगा के रहुंते हुए चले जाना तहा की इंसानियत है यह हैवानियत कोई हैवान कर सकता है इसलिए यह समविधान का बहुत बड़ा मसला है यूमन राइट्स का बहुत बड़ा मसला है किसानों की जो यह जो संगर्ज है उसमें किसी लीडर की भी आहूती होनी चाहिए तभी यह विश्वास वापिस आएगा इमेज औफ यह अगली पॉलेटिशन हैस्टू भी इरेस्टू जस्टिस निलेट जस्टिस इनाएट इसलिए मैं अपने वचन का पक्का हूँ क्योंकि मौल ही उसी चीज़ का है जबान का भरोसा होना चाहिए जब तक इनसाफ दोरा मात दंड नहीं अपना सकता कि अमीर के लिए और है मंतरी के लिए और है और गरीब के लिए और है और किसान के लिए और है उस पवित्र सत्य ग्रह जो किसानों ने किया है उसके लिए लड़ना होगा और उस सत्य ग्रह में शमूरियत करनी होगी मैं एक सतंतरता सैनानी का बेटा हूँ इसलिए मैं विनमरता से ये कहता हूँ कि जब तक मिस्रा जी का जो बेटा है अशीश उसके उपर कारवाई नहीं होती वो इन्वेस्टिकेशन जॉइन नहीं करता मैं यहां अंशन पर बैठूँगा मैं भूखरताल पर यहां बैठूँगा कोई परवा नहीं कोई परवा नहीं कोई परवा नहीं यह किसान की इज़त की रोटी की लड़ाई है गरीब मजलूमों के हुकों की लड़ाई है हक सच्च की लड़ाई इसमें एक इंच पीछे नहीं ही इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके बाद मेरी बात सुन लिए मैं मौन हूँ और कोई बात नहीं